कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel news market 24। बात करेंगे खाद्य तेल बाजार में, खास तौर से सरसों सीड के बारे में। आज जानेंगे किस तरह कीमतें देखी जा रही हैं सरसों सीड में, किस तरह का आज आप रेट देख सकते हैं, कुछ मंडियों में क्या रेट चल रहा है, किस तरह का उतार चढ़ाव ट्रेंड मार्केट में चल रहा है, विस्तार से इस बारे में बात करेंगे। मगर इससे पहले चैनल पर अगर आप नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो सरसों सीड के बारे में बात करते हैं। कीमतों पर दबाव देखा जा रहा है। उत्पादक राज्यों में मौसम इस वक्त साफ है, जिसकी वजह से नई फसल जो है वो लगातार आ रही है और मिले केवल जरूरत के हिसाब से बाजारों में व्यापार करके चल रहे हैं। सरसों में बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी तेजी की धारणा नहीं है। कल वाले दिन भी, कल के दिन सोमवार वाले दिन सरसों की दैनिक आवक 5.5 लाख बोरी के आसपास हुई और अकेले राजस्थान में 1.75 लाख से 2 लाख बोरी की आवक बाजार में हुई थी। इसके अलावा कई अलग अलग राज्यों में भी 80 से 90 हजार बोरी तक की आवक देखी गई और नई फसल की वजह से बाजारों में काफी हद तक जो दाम है उसमें गिरावट देखी जा रही है। और प्रमुख जो तेल के प्लांट है, सरसों तेल के जो प्लांट है, सलोनी प्लांट जो है, उसमें पुरानी सरसों के दाम में 50 रुपए तक की बढ़त कल के दिन करी गई थी। अब आज की कीमतों के बारे में बात करते हैं तो आज बाजारों में दोबारा से गिरावट के साथ कारोबार हुआ है। जयपुर का रेट 5900 है, ये पुरानी सरसों के रेट है सारे। दिल्ली कीमतें 5850 से 25 रुपए तक की मामूली से बढ़त दर्ज करी गई है। मुरैना का रेट 5300 है। अलवर कीमतें 5700 चल रही है। प्लांट के बारे में बात करते हैं तो सलोनी शमशाबाद प्लांट का जो रेट है वो 6300 है, 50 रुपए तक की गिरावट के साथ कारोबार हुआ है। सलोनी अलवर कीमतें 6300 है, 25 रुपए तक की गिरावट बाजार में दर्ज करी गई है। सलोनी कोटा का रेट 6150 है, 25 रुपए तक की गिरावट के साथ आप मार्केट में कारोबार देखकर चल सकते हैं। तो इसमें अन्य तेलों के सरसों खरीद को लेकर कोई उत्साह देखने को नहीं मिल रहा है। अनुमान लगाया जा रहा है कि इस सप्ताह के अंत तक दैनिक आवक 7 से 8 लाख बोरी तक भी पहुंच सकती है। हालांकि पुरानी सरसों की उपलब्धता इस वक्त कम है, जिससे सरसों तेल के जो भाव हैं उसमें 1 से 1.5 रुपए प्रति किलो से अधिक गिरावट आने की संभावना नहीं है। बाजारों में हल्की फुल्की नरमी के साथ आपको कारोबार देखने को मिल सकता है। सरसों सीड में जैसे जैसे नई फसल की आवक करीब आती जाएगी, नई फसल आती जाएगी, आपको उसमें बाजारों में और भी गिरावट देखने को मिलेगी। बहुत ज्यादा लंबी चौड़ी तेजी आने का आसार फिलहाल के लिए मार्केट में नहीं है। तो आज की खबरों में सिर्फ इतना ही। अगर आज की खबरें आपके लिए यूजफुल हो तो लाइक जरूर कीजिए, अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, news market 24।